असलाम अलेकूम, I hope you all guys will be fit and fine कल जैसा क्या आप लोग जानते हैं, हमने फार्माकोलोजी का introduction स्टार्ट किया था वो हमने पढ़ा था, Rehabilitation की बुक से ठीक है आज हम उसी को further proceed करें, लेकिन आज जो है, मैं आप लोगो लिपन कोट से पढ़ाऊंगी पर first of all एक review देख लेते हैं, सबसे पहले कल हमने पढ़ा था, what is pharmacology study of drugs is known as pharmacology, on broad level इसकी दो diviency, pharmacokinetics and pharmacodynamics pharmacokinetics हमने पढ़ा था कि इसमें हमने देखने कि drug ने हमारी body के साथ क्या करना है ठीक है, और pharmacokinetics में हमने देखा था कि हमारी body drug के साथ क्या करती है pharmacokinetics की राद होने तीन डिवियन की थी कि मतलब कि drug ने कैसे अब्जार्ब होने है, कैसे उसकी distribution होने है, कैसे elimination होनी है आज जो हम लिपन कॉर से pharmacokinetics स्टार्ट करेंगे, चलें सबसे पहले हम इसकी definition देखने हैं, what is pharmacokinetics के होती क्या है it refers to what body does to drug है, हमारी body drug के साथ कैसे क्या करना है, ठीक है और dynamics में हमने यह देखने हैं, हमारी drug जो है, वो body के साथ क्या करता है अच्छा, pharmacokinetics पढ़ते हुए ना, इसकी कुछ properties होती है, ठीक है कौन-कौन सी properties होती है, हम चार properties पढ़ेंगे, सबसे पहले, absorption, distribution, metabolism, elimination सबसे पहले हम देख लेंगे, absorption, सबसे पहले ही क्या होना है, अच्छा, drug है, उसको हमने बेशक किसी भी साइड से injection, या पर tablet किसी भी फॉर्म में लिए है, जिस साइड से हमने जो उसको एंट्री करवा देनी है, बेशक वो डिरेक्ट हो, इंडिरेक्ट हो, उसका सबसे पहला काम क्या होना है, उसने अब्लेड को छोड़ देना है, और उसने हमारे इस अब्लेड में जो है ना, डिस्टीब्यूट, उसने डिस्टीब्यूट होना शुरू हो जाना है, ठीक है, उसके बाद आगे हैं, तीसरा का metabolism, cells में चला गया, cells में जाके फिर उसने कैसे metabolize होना है, वो हम देखेंगे, उसका metabolism, ठीक है, उसने जो है, जाके उसने transform हो जाना है, अपने metabolize में, या तो liver में, या फिर किसी और tissues में, और finally, elimination, जितनी में हमें drug बगारा चाहिए थी, जितनी को आंटेट, वो हम रियूस कर ली, जो पक्की बच की, उसको हमने जो है, बाडी से निकाल देना है, इधर कि हम urine में निकाल दें, बाइन में निकाल द ठीक हो गया, ये सारी इसकी farmacokinetic properties,